Hello friends, welcome to the Annapurna Rasoi. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं mango cake. इसको बनाना बहुत ही इजी है और आप झटपट से इसे घर में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने एक बर्तन ले लिया है और इसमें अब हम ऐड कर रहे हैं मैंगो। ये मैंगो पल्प हमने जो पहले से प्रिपेयर करके रखा हुआ था, वो हमने एक कटोरी पल्प इस बर्तन में डाल दिया है। और ये देखिए, अब उसी रेशियो में हमें मैदा डालना है, यानी कि हमने एक कटोरी मैंगो पल्प लिया था तो एक कटोरी हमने मैदा ले लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे। और इनको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने से पहले ये हमने चार बड़े चम्मच घी ऐड की है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो ये देखिए, हमने इसको मिक्स कर लिया था और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो टेबल स्पून मिल्क पाउडर। तो ये हमने दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड किया था। थोड़ा सा इसका फ्लेवर एनहांस करने के लिए अगर आप चाहें तो ऐड करें, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए, हमने एक बड़ी कटोरी चीनी डाल दी है। हमने चीनी का बोरा लिया है। तो हमने जिस मेज़रमेंट से मैदा लिया था उसी मेज़रमेंट से हमने चीनी भी लिया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग भी, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप चीनी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए, अब हम इसे एकदम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको बनाते समय लग रहा है कि जो आपका मिक्सचर तैयार हुआ है वो थोड़ा गाढ़ा है, तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करके जब एकदम केक के लायक हमारा मिक्सचर हो जाएगा तब हम उसे टिन में डालेंगे। तो ये देखिए, हमने थोड़ा सा इसमें मिल्क ऐड किया है और हम इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। तो हमने मलाई वाला दूध लिया था, गाढ़ा मलाई वाला दूध आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए, ये हमने डाल दिया है बेकिंग पाउडर। तो आपको बेकिंग पाउडर एक चम्मच डालना है और यहाँ पे हमने आधा चम्मच बेकिंग सोडा डाल दिया है और इसको भी अब हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा मिक्सचर अब बिल्कुल तैयार है। तो ये देखिए, हमने केक बनाने के लिए टिन ले लिया था, तो हमने ये केक मोल्ड ले लिया है और इसमें हमने बटर पेपर पहले से लगा लिया है और इसमें अब हम अपने मिक्सचर को डालेंगे।
ये देखिए, हमने पूरा मिक्सचर अपना इसमें मोल्ड में डाल दिया है और अब अच्छे से हम टैप कर देंगे। तो कंसिस्टेंसी आप इसकी देख पा रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, हमने कढ़ाई पहले से प्री हीट कर ली थी और उस पर हमने अपना जो भी हमने मिक्सचर तैयार किया है उसको हमने रख दिया है और हमने इसको ढक दिया है। आपके पास जैसा भी बर्तन हो आप उससे ढक सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो हमारा बेक हो रहा है वो बहुत अच्छे से होना चाहिए। तो ये देखिए, अब इस स्टेज पे हम यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। तो हमने पहले तो केक को रख दिया था, पाँच मिनट के बाद हमने इसमें जो ड्राई फ्रूट्स हमने कट करके रखे हैं वो हमने इसमें ऐड किए थे। तुरंत आपको नहीं ऐड करना है। इससे क्या होता है कि जो भी हम ऊपर डालते हैं वो नीचे बैठ जाता है। तो आपको जब ये पाँच से सात मिनट हो जाएगा तो जो भी ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए, पूरा पैंतीस से चालीस मिनट के बाद हम देख रहे हैं तो हमारा केक अब ये बिल्कुल तैयार हो गया है और बिल्कुल भी हमारा टूथपिक में नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये हमारा केक बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। ये देखिए, हम आपको दिखा रहे हैं, ये बहुत अच्छे से बेक हो चुका है और कितनी झटपट से पैंतीस से चालीस मिनट के अंदर ये केक बिल्कुल तैयार हो गया है। और अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए, हमने इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था और अब हम इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए, हमने प्लेट में जो हमारा केक था उसको निकाल लिया है। हल्का सा टैप करेंगे और टैप करके केक को हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए, हमने केक को निकाल दिया है और अब बटर पेपर को हटा देंगे। जो इसकी स्मेल आ रही है ना वो इतनी ज़्यादा अच्छी है, तो ये खाने में और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करिए और मैंगो सीज़न में इसको स्किप करना तो बहुत बड़ी गलती है। तो आप इसे घर में ज़रूर से ट्राई करिए और इसको अब हम पलट लेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा केक। तो ये देखिए, अब मैं आपको काट के दिखा देती हूँ। ये देखिए, हम कट करके दिखा रहे हैं और कितना ज़्यादा fluffy बना है केक, आप देख पा रहे हैं कितने अच्छे से ये बेक हो गया है। और ये देखिए, ये देखिए, अब हम आपको दिखा रहे हैं कि कितना ज़्यादा fluffy हमारा केक बना है। ये देखिए, wow, it is damn tasty. तो आप इसे ज़रूर से घर में ट्राई करिए और रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.